अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome to another vlog of Hum Do hamare chaar। तो इस वक्त बज रहे हैं यहाँ सुबह के 9:30 और सिंपल सा नाश्ता मैंने बना दिया था, अंडा पराठा, और बस यही खा के मेरे हस्बैंड जा रहे हैं ऑफिस। तो उनके ऑफिस बहुत सवेरे का नहीं रहता है, मतलब 10 बजे तक निकलते हैं वो। तो अपने हस्बैंड को अलविदा करके उसके बाद जो है मैं सीधे किचन में चली जाती हूँ। तो आज जो है मैं लंच के लिए जो है ना chicken wrap बना रही थी, और क्योंकि रोज़ रोज़ दाल चावल रोटी सब्ज़ी देखते ही बच्चों का मूड ऑफ हो जाता है, तो फॉर अ चेंज मैं आज chicken wrap बना रही हूँ। तो यहाँ जो है मैंने थिक कर्ड ले ली हूँ और वो 3 टेबल स्पून ले ली हूँ, और उसके बाद जो है टोमेटो पेस्ट 2 टेबल स्पून भर के, इससे जो है कलर बहुत अच्छा आता है। और ब्लैक पेपर पाउडर या वाइट पेपर पाउडर कोई भी आप 1 टीस्पून ले सकते हैं, और रेड चिली क्रश्ड वो भी 1 टीस्पून, और मिक्स्ड हर्ब्स जो हम लोग पास्ता में डालते हैं ना वो मैंने डाल दिया है, मतलब हाफ़ टी स्पून के त-, करीब, और सॉल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से। उसके बाद जो है ये ऑलिव ऑयल है वो मुझे डालना है 2 टेबल स्पून। तो ये देखिए 2 टेबल स्पून ऐसे नापते हैं, 2 बार घुमाते हैं और 2 टेबल स्पून निकल जाता है। <laughs> और उसके बाद जो है मैं डालूँगी लेमू, एक पूरा लेमू जाएगा इसमें। तो ये हमारे हमारे गार्डन का ले-, लेमन है, बहुत ही जूसी है। और उसके बाद जो है जिंजर गार्लिक पेस्ट, अगर हो सके तो आप फ्रेश ही पीस के डालें, अदरवाइज़ जो आपके फ्रिज में रेडी रहता है वो डाल दें। और टर्मरिक पेस्ट जो होता है वो भी मैंने इसमें 2 टीस्पून डाल दी हूँ। तो बस इतनी ही चीज़ें हैं मैरिनेशन के लिए। तो इसको मिक्स कर दूँगी। और चिकन जो है वो मैंने यहाँ पे ली हूँ आधा किलो, आधा किलो चिकन, उसको छोटे-छोटे पीसेस में जो है मैंने काट लिया था। तो बस वो डाल दूँगी इसको, तो मैरिनेट हो जाएगा 1 घंटा। मैं इसको बाहर रखूँगी, फ्रिज में नहीं रखूँगी, क्योंकि 1 घंटे के बाद जो है मुझे ये लंच के लिए प्रिपेयर करना है। अच्छा, एक चीज़ जो है मैं इसमें भूल ही गई थी, तंदूरी मसाला, वो 1 टेबल स्पून भर के डालना है। तो बस उसको डाल के मैं इसको मैरिनेट करने के लिए छोड़ दूँगी एल्यूमिनियम फॉइल लगा के। और उसके बाद जो है मैं बैकयार्ड में आ गई थी, जो लॉन्ड्री के कपड़े सूख गए थे तो वो अलग-अलग करने, तो वाइट बास्केट में मैं फ़ोल्ड करने वाले कपड़े रखूँगी और ब्लू बास्केट में जो है मैं आयनिंग के कपड़े रखती हूँ। तो मेरी मेड आएगी शाम में, तो उसे पता है कौन सी बास्केट में क्या रहता है। और मीन टाइम जो ऑनलाइन क्लासेस करते करते बीच में जो ब्रेक रहता है उसमें मैं बच्चों से हेल्प लेती रहती हूँ। तो यहाँ अफ़ान जो है वो मेरी हेल्प करने आ गया था।
अब मेरी मेड आ गई है, नीचे साफ़ सफाई कर रही है, तो मैं सोची कि क्यों ना ऊपर का सब समेट लेती हूँ। और यहाँ ज़ईम की ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं और आरिस जो है वो ऑन साइट स्कूल जाने लगा है, तो उसके आने से पहले जो है मैं कोशिश करती हूँ जितना काम निपटा सकूँ निपटा लूँ। तो आरिस का बेड बन गया है और अब जो है मैं उसके आने से पहले फ़्रेश हो जाती हूँ। अगर सुबह सुबह मैं जो है किचन में घुस जाऊँ तो पूरा दिन किचन में ऐसे ही चला जाता है, तो इसलिए जो है मैं फ़्रेश होके फिर ही जाती हूँ किचन में, तो उससे मूड भी एकदम फ्रेश रहता है। लेकिन आजकल जो है मुझे अपने लिए बिल्कुल भी सेल्फ़ केयर के लिए टाइम ही नहीं मिलता है और ये बहुत ही ख़राब आदत है मेरी जो कि मुझे चेंज करनी है। तो आज मैं सोच रही हूँ कि जो है ये निशात लिनन से जो है कुर्ती मैंने ली थी वो पहनूंगी और उसके साथ जो है प्लाज़ो है जो मुझे बहुत पसंद है तो मैं वो पहनूंगी। मैं बस कंफर्टेबल वेयर ही पहनती हूँ। और आज जो है मैं, मेरा मन कर रहा है कि मैं अच्छे से तैयार हूँ, तो मैं मैं हैदराबादी ज्वेलरी अपनी निकाल रही हूँ जो कि मेरी फ्रेंड है उसकी सिस्टर से मैंने मंगवाया था इंडिया से। तो बस आज मैं ये पहनूंगी। औरतों को अपने लिए स्पेशल टाइम निकालना चाहिए तैयार होने के लिए, क्योंकि पूरा दिन वो लोग काम में खपत रहती हैं तो अपने लिए बिल्कुल नहीं टाइम निकाल पाती। तो जो है मैं सोच रही हूँ कि आज अच्छे से तैयार होंगी और इसके साथ जो है मैं मैचिंग इयररिंग्स भी पहनूंगी। मेरे पास हर कलर की इयररिंग है, मुझे हर ड्रेस से मैचिंग इयररिंग पहनना बहुत अच्छा लगता है। तो बस मैं रेडी होके आ गई थी किचन में। अब जो है सारा दिन का काम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो है ये चिकन अच्छी तरह मैरिनेट हो गया है। अब मैं इसको बैम्बू स्क्यूअर्स में लगाऊंगी सारे चिकन को। तो बस स्टार्ट करते हैं। तो जिस तरह आप देख रहे हैं कि मेरा हाथ फास्ट फॉरवर्ड चल रहा है, तो जब आप बहू ढूंढने निकलें तो आप ज़रूर से ये देखें कि उसका हाथ फास्ट फॉरवर्ड चल रहा है कि नहीं। ये सलीका जो है बच्चियों में ज़रूर देखा जाना चाहिए। <laughs> तो आप देख रहे हैं कि साथ ही साथ पकाने के मैं आप लोगों को बहू ढूंढने की भी जो है टिप्स बताई जा रही हूँ। अगर इस चिकन को ओवरनाइट मैरिनेट करेंगे तो ये और भी अच्छा बनेगा, लेकिन बस मैंने अचानक ही प्लान किया। तो ये देखिए सारे चिकन यहाँ रेडी हो गए हैं। तो बस एक पैन ले लेते हैं और जो है मैंने ये ग्रिल पैन ली हूँ और इसके ऊपर ऑलिव ऑयल डाल दूँगी। आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी पसंद के अपनी मर्ज़ी के ऑयल डाल सकते हैं। तो वो गर्म हो गया है और उसके बाद जो है हम लोग उसके अंदर चिकन स्टिक्स डाल देंगे सारे, और मीडियम आंच पे इसको रखिएगा क्योंकि चिकन को गलना भी है। तो जब तक यहाँ चिकन गल रहा है हम लोग यहाँ दूसरा काम कर देते हैं। तो सबसे पहले जो है मैं अपना चाकू तेज़ कर लेती हूँ, चाकू।
अब जो है मैंने यहाँ पे तीन कलर की कैप्सिकम ले लिए हैं, येलो, ग्रीन एंड रेड। तो जो है इससे जो है हम लोग अभी एक सैलेड प्रिपेयर करेंगे जो कि हम लोग chicken wrap में डालेंगे। अगर आप बहुत ही ज़बरदस्त सा जो है chicken wrap तैयार करना चाहते हैं ना, तो आप इसके साथ जो है टोमेटो और लेट्यूस ये सब डाल दें। लेकिन जो है मेरे बच्चे जो हैं वो ये सब नहीं खाते हैं, ये कैप्सिकम ही मैं इन लोगों को आँख दिखा दिखा के खिलाऊंगी। तो बस अगर मैं अपने हस्बैंड और अपने लिए तैयार करती हूँ तो मैं इसमें टोमेटो और लेट्यूस लीव्स सब कुछ डालती हूँ। तो बस यहाँ पे इन लोगों के लिए मैं इतना ही डालूँगी। तो ये सारे कैप्सिकम कट गए हैं और साथ में जो है एक छोटी सी प्याज जो है वो भी मैंने ले ली थी और साथ में वो भी काट दूँगी। तो ये प्याज को जो है उसको भी डालेंगे हम लोग। तो यहाँ पे चिकन देखते रहिए, ऐसा ना हो कि कैप्सिकम काटने में बिज़ी हैं और यहाँ पीछे चिकन जल गया। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। तो अब जो है इस चिकन को हम लोग साइड में रख देते हैं और यहाँ पे एक दूसरा वोक ले लेते हैं और इसके अंदर हम लोग डालेंगे ऑलिव ऑयल और इसका सैलेड प्रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले जो है ज़ीरा डालेंगे और ज़ीरा डाल के इसमें हम लोग कैप्सिकम डाल देंगे और कैप्सिकम को अच्छी तरह सौटे करेंगे मीडियम आंच पे। एकदम गलाना नहीं है इसको, लेकिन जो है कच्चा पक्का रहना चाहिए। तो जब तक यहाँ पे जो है ये कैप्सिकम हो रहा है, साइड में जो है आप चिकन भी टर्न करते रहिए। तो चिकन भी अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन करना है हम लोगों को। अब इसके बाद जो है यहाँ हम लोग ने जो प्याज कट करके रखे थे वो भी डाल देंगे, क्योंकि प्याज जो है वो कचर कचर करेगी मुंह में, वो अच्छा नहीं लगेगा। तो प्याज को भी थोड़े से सौटे कर लेते हैं हम लोग और उसमें हम लोग डाल देंगे थोड़ा सा सॉल्ट और ब्लैक पेपर डाल देंगे। बस इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह और जैसे ही देखेंगे कि ये 80% गल चुका है तो इसमें हम लोग धनिया की पत्ती डाल देंगे और उसके बाद जो है इसको पकाना नहीं है, बस गैस बंद कर दें। इसके बाद जो है अब हम लोग यहाँ आ जाते हैं chicken wrap को असेंबल करने के लिए। तो ये देखिए इस तरह का चिकन यहाँ रेडी है। तो सबसे पहले जो है हम लोग टॉर्टिला ले लेंगे। तो ये टॉर्टिला अगर आपके पास नहीं है घर में तो आप मैदा से जो है वो रोटी गूंद, आटा गूंद के रोटी बना सकते हैं। तो यहाँ पे गार्लिक पेस्ट ले ली हूँ मैंने और उसको अच्छी तरह मज़े से लगाऊंगी। गार्लिक पेस्ट का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होता है, तो इसको लगाने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, अच्छी तरह लगा लें। तो यहाँ लग गया है गार्लिक पेस्ट और इसके बाद हम लोग जो चिकन फ्राई करके रखे थे उसको डाल देंगे और चिकन को भी अच्छी तरह फैला लीजिए एक लंबी लाइन में। और फिर हम लोग ने जो सैलेड प्रिपेयर किए थे कैप्सिकम काट के, तो हम लोग वो डाल देंगे अच्छी तरह। बस अब इसको जो है सिर्फ रैप करना है, तो इस तरह इसको रैप करना है दोनों तरफ से और फिर हम लोग एक टूथपिक लेके उसमें लगा देंगे ताकि ये खुले ना, और बस सर्व कर देंगे।
देखिए कितना खूबसूरत सा, इतना टेस्टी सा, लजीज लाजवाब रैप तैयार है। तो एक और देखिए किस तरह मैं इसको बना रही हूँ। और ये बहुत इजी है और Ramdan के लिए भी जो है ये बहुत अच्छा आइटम है और बहुत हेल्दी होता है और एकदम पेट फुल हो जाता है और बच्चों को टिफ़िन में देने के लिए भी ये बेहतरीन आइटम है। सो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है। और उसके बाद जो है शाम में पाँच बज गया था तो बस मेरे बच्चे बाहर खेलने चले गए थे। और ये मुर्गे भी जो हैं ये सब बगावत पे उतर आए थे, इन लोगों को भी बाहर निकलना था अपने केज से। और ये मुर्गा जो देखिए हैरान करके रखा है इसने, इतना परेशान किया है, इतनी तेज़ तेज़ जो है कुकड़ों को कुकड़ों को चिल्ला चिल्ला के अपनी हलक फाड़ता है कि जो है चार ही बजे से जो है सब लोगों को बिस्तर पे से उठा देता है। आजू बाजू वाले इतने कंप्लेन कर रहे हैं कि जो है हमारे बच्चे सो नहीं पाते हैं और जो है हम लोगों को बहुत डिस्टर्ब होता है इसकी वजह से। तो बहुत सारी कंप्लेन आ रही है। अब लग रहा है कि इसको भी जो है ख्वाजा के पास भेजना पड़ेगा, अल्लाह मियाँ के पास। अब हम लोगों के पास छः में से पांच जो है वो चिकन्स बची हैं और इनमें से चार मुर्गियां हैं और एक इकलौता मुर्गा वो है ज़ईम का, उसका नाम है लूज़र। उसके बाद जो है मैं आ गई थी घर, मैंने जल्दी जल्दी डिनर प्रिपेयर किया। डिनर में मैंने बनाई हूँ चने की दाल लौकी डाल के, और यहाँ देखिए ये अंडे का स्टू है, अंडा दो प्याज़ा बोलते हैं ना, वो प्रिपेयर किया है मैंने। और यहाँ पे जो है ये आलू पालक की सब्ज़ी है, ये कल की लेफ़्ट ओवर है। तो बस यही है हमारा डिनर। और यहाँ पे जो है मैं पराठे प्रिपेयर कर रही हूँ। रोज़ रोज़ रोटी खा के जो एकदम दिल भर जाता है, तो आज मैंने सोचा फॉर अ चेंज पराठा बनाती हूँ। तो ये थी मेरी DAILY ROUTINE जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी। वीडियो आपको कैसी लगी हो, अच्छी लगी हो तो आप चैनल पे जो है ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा, शर्माइएगा मत बिल्कुल। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो। तो दिल खोल के सब्सक्राइब करिए, क्योंकि वीडियो आप लोगों को मिलती है सिर्फ 10-11 मिनट की, लेकिन इसके पीछे बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है। तो आज के लिए अलविदा चाहती हूँ, कल मिलते हैं एक न्यू कंटेंट के साथ न्यू vlog में। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।